कल हम बस यही टॉपिक करवाएंगे, इसलिए करवाएंगे क्योंकि मैं चाहता हूं कि ना कम से कम ये सब टॉपिक में आपका कमांड आए, क्योंकि एग्जाम यही सब टॉपिक आपको निकाल कर देगा। ये विश्वास मानो, Reasoning में अगर आगे निकलना है तो सिर्फ एक उपाय है, इस टॉपिक पर काम करो या पजल सिटिंग अरेंजमेंट में काम करो, तो ही आप बाकी बच्चों से आगे निकल सकते हो, वरना कोई तरीका नहीं है Reasoning में बच्चों को हराने का। पटना, उत्तर प्रदेश, बिलासपुर, सिकंदराबाद, आरआरबी चेन्नई, जम्मू, वहां पर सब बच्चे ना direction, calendar, clock, syllogism, analogy, classic सब कर कर बैठा है। और यूट्यूब में भी सब यही सबका सेट करवा रहा है और ये सब बच्चा कर कर बैठा है भीड़ में। लेकिन भीड़ जो नहीं कर कर बैठा है और जो रेलवे पूछ रहा है वो ये सब टॉपिक पूछ रहा है। अगर आपका इस पर कमांड आ गया ना तो आप भीड़ से आगे निकलने लगोगे, आगे निकलने लगोगे। और भैया निकलना तो भीड़ से आगे ही है, तभी तो रिजल्ट होगा। इसके बारे में सोचना है भाई, ठीक है। चलो तो कल रात को 10 बजे आपसे मुलाकात होगा सिर्फ इस टॉपिक के ऊपर, जिस टॉपिक का नाम है स्टेटमेंट और एजम्पशन, जिसके अंतर्गत चार टॉपिक आता है: statement, assumption, argument, course of action, assertion और कंक्लूजन भी आता है। पांच टॉपिक टोटल आता है इस टॉपिक में, और यही सब टॉपिक में काम करना है एग्जाम से पहले, ये मेरा बात याद रखना, ठीक है। चलो सभी को गुड नाइट, अपना ख्याल रखें, मैं का ख्याल रखिएगा, जय हिंद भाई। और हाँ, एप्लीकेशन पर कोर्स कैसे मिलेगा, कुछ नहीं है, आप यहां पर जाओगे ना तो यहां पर जाओगे तो आपको दिख जाएगा जो भी एएलपी टेक्नीशियन का कोर्स है, इसके अंतर्गत बोल तो दिए हैं, साइंस तो सब दे दिए, ग्रुप डी का पूरा पेपर दे दिए शिफ्ट वाइज हिंदी इंग्लिश में। कल एएलपी सीबीटी 1 और सीबीटी 2 का पेपर डाल देंगे, जो अभी इसके पहले एग्जाम हुआ था एएलपी वाला। साइंस लगभग लगभग पूरा दे दिए आपको, Reasoning का पूरा वीडियो कोर्स दे दिए practice पीडीएफ के साथ, जितना भी चैप्टर है आराम से पढ़ो, सीखो, दिक्कत नहीं होगा सवाल में। जीके जो दे दिए ना, ब्रह्मास्त्र, बोलोगे तो बोलोगे भैया टॉपिक जो दिए हो मस्त दिए हो, लेकिन पढ़ना पड़ेगा भैया, तो लगता है रिजल्ट बनेगा, लेकिन पढ़ना पड़ेगा भैया। ये सब आपको वहां पर 199 में मिल जाएगा, लेकिन ये सिर्फ 10 तक मिलेगा, सिर्फ 10 फरवरी तक, क्योंकि रेलवे वाले बच्चों के लिए खास कर, क्योंकि आप वहां पर जाओगे ना तो Reasoning का ही कोर्स का दाम बहुत ज्यादा है, लेकिन हम सब दे दिए सिर्फ 10 तारीख तक के लिए Reasoning रेलवे वाले बच्चों के लिए, ठीक है। तो ब्लड रिलेशन प्लीज यूट्यूब में कराए कराइए, ब्लड रिलेशन भी सीखना है आपको अभी। अच्छा भाई, कुछ दिन टॉपिक वो करवाते हैं जो बच्चे नहीं कर पाते हैं, छोड़ कराते हैं, उसके बाद टॉपिक वाइज सब टॉपिक भी करवा देंगे। Blood relation, syllogism, clock, calendar, ये सब टॉपिक पढ़ा देंगे। ये सब टॉपिक बहुत बड़ा पढ़ाना हाथी घोड़ा काम नहीं है, बहुत आसान टॉपिक, कोई पढ़ा सकता है, आप भी पढ़ा सकते हो। ये सब टॉपिक एक टीचर के लिए पढ़ाना बहुत बड़ा बात नहीं है, आसान टॉपिक है, कभी भी करवा देंगे, बहुत समय अपने पास।